परमेशर ने यसुनू मुर्दियां विच्चों जोंदा कीता सिपाहियां दे यसुनू सलीब देंटों बाद अविश्वासी यहुदी आगवाने पिलातूस नू कहा चूठे यसुने कहा ओ तिन दिन बाद जी उठेगा किसे नू चाहिदा है के कबर्दी राखी करे जो के उस दे चेले लाश नू चोरी ना करन अते फिर उस नू जी उठेया है कैन पिलातूस ने कुछ सिपाही लैन अते कबर्दी सुरख्यत बनाउन लई केह इसले उनना कबर्दे परवेश दौारते पत्थरते मोर लाई के कोई वी लाश नू चोरी ना कर सके अते उठे सिपाहियानू पहरेते रख्या यसुनू दफनाए जानतों बाद अगले दिन सबदा दिन सी अते यहूदियानू उस दिन कबर्दे जान दी अजाजत नहीं सी इसले सबदे दिन दे बाद तड़के कई औरतां यसुनू दी कबर्दे जान ले त्यार हुईया के उस दी लाश दे होरवी दफनाण वाले मसाले लाए जान अचानक एक बहुत वड़ा पुचाल आया एक दूत स्वर्गतों आया जोके बिजली दे वांग चमकदा सी उसने कबर्दे प्रवेश दुआरते पथर नू हटाया अते उसते बैठ गया कबर्दे पैरेदार सिपाही डर गए अते बेहोश होके जमीन ते डिग पै जदों औरतावी कबर्दे पहुंचिया दूत ने कहा डरो ना यिसू एथे नहीं है ओ मुर्दया विच्चों जी उठया है जिस तरह उसने कहा सी उसने कीता कबर विच जाओ अते वेखो औरता ने कबर दे अंदर विख्या जिते यिसू दे सरीर नू रख्या गया सी उस दा सरीर ओथे नहीं सी फिर दूत ने औरता नू कहा जाओ अते चेलिया नू दसो के यिसू जी उठया है अते ओ तोहड़े अग्गे गलील नू जावेगा औरता डर गया अते बहुत ही खुशी नाल पार गया ओ चेलिया नू खुश कबरी दस्सन लेई पाज गया जदों औरता चेलिया नू खुश कबरी दस्सन लेई आपने राते सन यसू परगट होया अते ओना उस दी उपासना कीती येसुने केहा डरो ना जाओ अते गलील नू जानले मेरे चेलेयानू दसो ओ मैंनू उत्थे वेखणगे